Good morning class, this is your lecture 2nd of chapter 12, Simple Past Tense. Students, open your book and go to page number 64. In the Simple Past Tense, we add D or ED to a verb. Simple Past Tense में हम, verb में D और ED को add कर देते हैं. Vype, Vype का क्या हो जाएगा? Vyped, इन्होंने W-I-P-E, में क्या किया? D को add कर दिया. Second, Pre, P-R-A-By, ये verb है, इसमें इन्होंने क्या किया? ED add कर दिया. P-R-A-By-E-D, तो Simple Past Tense में हम D और ED वर्ब में add कर देते हैं. For words that end in a consonants plus by, we change the by to I and then add ED. जो words consonant से end होते हैं, by पे जैसे end हो रहे हैं, तो उनमें हम क्या change करते हैं? By की जगे हम I लगा देते हैं, I को हम यहाँ पे add कर देंगे, in place of by, और फिर हम उसमें ED add करेंगे. जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है, fry, F-R-By, यहाँ पे नो ही क्या किया? F-R, by की जगे, I लगा दिया, और फिर हम ED add कर देंगे. तो यह हो जाएगा आपका fried, C-R-By, इसको हम क्या करेंगे? By की जगे, I को add कर देंगे, और फिर हम यहाँ पे C-R-I-E-D, ED और add कर दिया, तो यह हो जाएगा cried. For some verbs that end in our bobbles, plus by, we remove the by and add ID. वो words, जिनमें by से last जो word है, उससे पहले, sorry, last जो alphabet है, उससे पहले, bubbles आते हैं, तो उनमें हम क्या करते हैं, by को remove करके, ID को add कर देते हैं, जैसे की pay का हो जाएगा paid, इन्होंने यहाँ पे ID को add कर दिया, say का said, lay का led, okay? Next, for some verbs that end with the consonant, we repeat the consonant and add ED. वो words, जो consonant पे, जो end होते हैं, उनमें हम क्या करते हैं, जो last alphabet होगा, उसको हम repeat कर देते हैं, जैसे की यहाँ पे आप देख सकते हैं, last में क्या है, P, तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, P को add कर दिया, और फिर ED add कर दिया, तो step, step, अब ऐसे ही pop आपको दिया हुए, pop में क्या है, last जो alphabet है, उसको हम यहाँ पे repeat कर देंगे, जैसे की इन्होंने किया है, P, O, double P कर दिया है, यहाँ पे प, O, P था, यहाँ पे इन्होंने P, O, double P, E, D, ठीके, ऐसे P को इन्होंने repeat कर दिया, clap, last में क्या है, P है, तो हम फिर से P को repeat कर देंगे, यहाँ पे, C, L, A, double P, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, फिर ED add कर देंगे, clap, okay class, lecture second यहाँ आपका complete होता है, thank you class, have a good day,